Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आपके साथ एक ऐसे दिव्य वृक्ष के बारे में बात कर रही हूँ जो कि कई दवाइयों को बनाने में प्रयोग किया जाता है, चाहे इसकी पत्तियाँ हो, चाहे इसके फूल हो, चाहे इसके पेड़ की छाल हो। तो जैसे कि आप इस पौधे की पत्तियों और फूलों को देखकर समझ गए होंगे दोस्तों कि यह जो फूल है, ये जो पौधा आज जो मैं आपसे बात कर रही हूँ जिसका इतना ज़्यादा आयुर्वेदिक महत्व है, ये पौधा है हर श्रृंगार का। हर श्रृंगार ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि श्री हरि के श्रृंगार के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, इसलिए इसे हर श्रृंगार के नाम से जाना जाता है। इसे परिजात भी कहा जाता है और इंग्लिश में इसे हम लोग नाइट जैस्मीन कहते हैं। जोड़ों के दर्द के लिए रामबाण नुस्खा है दोस्तों इसका, किस तरह से प्रयोग करना है आज इस वीडियो में बताऊंगी। तो छोटे-छोटे सफ़ेद फूल होते हैं इसके, जिसमें ऑरेंज कलर की डंडी होती है। आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारी कलियां खिली हुई हैं और इसकी पत्तियां हरी, थोड़ी रोएदार होती हैं, थोड़ी नुकीली सी पत्तियां होती हैं और साथ ही साथ इसमें बीज होते हैं, हरे हरे बीज होते हैं। तो इसकी जो पत्तियां होती हैं दोस्तों, यदि इसकी पत्तियों को पानी में उबालकर या पत्तियों को कूटकर फिर आप पानी में उबालकर काढ़ा बनाकर पिएंगे तो आपको पुराने से पुराने घुटनों का दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, अर्थराइटिस, गठिया जैसी बीमारी में तुरंत ही आराम मिलेगा। सप्ताह भर आप इसे लेते रहें, लगातार नहीं लेना है क्योंकि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। एक सप्ताह लेकर देखें, आपको अंतर महसूस होगा। यदि घुटने की चिकनाई खत्म हो गई है, जोड़ों में असहनीय दर्द है, नसों में सूजन आ गई है दोस्तों, या नसें दब गई हैं, आप इसे जरूर लें। ये बहुत ही दिव्य औषधि है और बिल्कुल नेचुरल रेमेडी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। जॉइंट पेन से आपको बिल्कुल ही आराम मिलेगा। इसके जो पत्ते होते हैं ना दोस्तों, आप देख सकते हैं थोड़े से खुरदुरे होते हैं, रोएदार होते हैं। तो आप चाहें तो पत्तों को इस तरह से तोड़ लें ताकि इसके सारे जो पोषक तत्व हैं, जब हम पानी में उबालें तो सारे पोषक तत्व पानी में आ जाएं। पत्तों को तोड़ कर डाल सकते हैं, पत्तों को कूट कर पानी में उबाल कर आप इसका काढ़ा बना कर लें। इसका काढ़ा वैसे सुबह लिया जाता है, खाली पेट लिया जाता है। आधा गिलास इसका काढ़ा जरूर लें दोस्तों, बहुत फायदेमंद। छः से सात पत्ते, उससे ज़्यादा पत्तों को पानी में नहीं उबालना है। बस फूल ले रहे हैं, फूलों का प्रयोग भी बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने इसके कुछ पत्तियों को इस तरह से कूट लिया है। आप चाहें तो काढ़ा बना कर लें, आप चाहें तो एक चम्मच इसका रस ले सकते हैं, आप चाहें तो ये जो रस है इसका त्वचा रोग के लिए बहुत फायदेमंद है दोस्तों। दांत, खाज, खुजली में इसका रस, इसका पेस्ट लगा लें तो त्वचा की सब बीमारियां दूर होती हैं। इसका जो रस है दोस्तों, एक चम्मच लेने से आपको बहुत ही फायदा होगा। शुगर की बीमारी, जिन्हें डायबिटीज़ की बीमारी है, मधुमेह की बीमारी है, उनके लिए बहुत फायदेमंद है। इसकी पत्तियों का जो रस होता है ना दोस्तों, शुगर लेवल को को मेंटेन करता है, इसलिए शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। ये बहुत फायदेमंद है।
तो एक महीना आप लेकर देखें, जिन्हें शुगर की बीमारी है, सुबह लेना है पर खाली पेट लेना है, आप चाहें तो पत्तों को पानी में भी उबाल सकते हैं। इसके अलावा इसके जो फूल होते हैं, आप देख सकते हैं इसके फूल क्या होता है दोस्तों, रात को खिलते हैं और सुबह जब आप उठेंगे ना, मतलब जैसे ही सूर्य निकलता है, सूर्य निकलते साथ ही इसके फूल टूटकर गिर जाते हैं ज़मीन पर। बहुत ही खुशबूदार पौधा है, बहुत ही खूबसूरत फूलों वाला खुशबू युक्त औषधि युक्त ये हर श्रृंगार का पौधा है, का पेड़ है, जो कि जोड़ों के दर्द के लिए एक रामबाण नुस्खा है दोस्तों, इतना फायदेमंद है। इसके छोटे-छोटे फूल जो होते हैं ना दोस्तों, सफ़ेद फूल में ऑरेंज ये जो डंडी दिख रही है आपको, इसकी चाय बनती है। और यदि आप इसकी हर्बल टी पीते हैं, आठ से दस, बस इससे ज़्यादा फूल नहीं लेना है। इन्हें पानी में उबाल कर इसके छान कर यदि आप पीते हैं तो हार्ट की बीमारी, जिन्हें लीवर की बीमारी है, हृदय रोग की बीमारी है, उन्हें इसके फूलों का काढ़ा जरूर पीना चाहिए। काढ़ा बनाने के लिए यहाँ पर आठ से दस फूल लिए हैं मैंने, जिन्हें मैंने पानी से धो लिया है। एक गिलास पानी डालेंगे और अब चलते हैं गैस की ओर और इसे खूब अच्छी तरह से हम बॉईल कर लेंगे। आप यकीन मानिए दोस्तों, हृदय रोग में बहुत आराम मिलेगा। ये बहुत अच्छा मेडिसिनल प्लांट है दोस्तों और इसकी बहुत ज़्यादा इसीलिए तो मेडिसिनल वैल्यू है। जिन्हें अस्थमा की शिकायत है वे भी इसका सेवन ज़रूर करें। इसकी पत्तियों का रस, पत्तियों को पानी में उबाल कर लें। तो इसकी चाहे पत्ती की बात करें, चाहे फूलों की बात करें या इसके छाल की बात करें, ये पूरा पौधा औषधि युक्त पौधा होता है। इसीलिए तो इसे, इसका आयुर्वेद में इतना महत्व है। बहुत सी बीमारियों के लिए हर श्रृंगार, परिजात का फूल, परिजात की पत्तियां, सारी चीज़ें बहुत ही फायदेमंद। इसके जो बीज होते हैं दोस्तों, अभी मैं आपको बीज भी दिखाऊंगी। इसके बीज को पीस कर यदि तेल में मिलाकर सिर पर लगाएं तो बालों का झड़ना बंद होता है, गंजेपन की परेशानी दूर होती है। फूलों की जो चाय बन रही है आप देख सकते हैं, दो पत्ते मैंने तुलसी के डाल दिए हैं। पुरानी से पुरानी खांसी भी ठीक हो जाएगी दोस्तों। पुराने से पुराना बुखार जैसे कि मलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू, इसमें इसकी पत्तियों का, पत्तियों को पानी में उबाल कर उस काढ़े को पिएंगे ना दोस्तों, तो पुराने से पुराना बुखार भी उतर जाएगा। तो ये मैंने इसके फूलों की चाय बनाना आपको बताया है। बस छान कर पीना है, सुबह पीना है, खाली पेट लें आप, बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों इसकी चाय। हृदय से जुड़ी हुई सारी बीमारियां दूर होती हैं। एक बहुत बढ़िया मेडिसिनल प्लांट है दोस्तों। इसके अलावा बवासीर में इसके बीजों को पीसकर यदि इसका लेप लगाते हैं तो बवासीर की बीमारी भी दूर होती है, ठीक होती है दोस्तों। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। और इसके बीजों को पीसकर या पत्तियों को तेल में पकाकर आप उसका तेल लगाएंगे ना तो गंजेपन की समस्या दूर होती है। तो बहुत ही ज़्यादा इसके औषधि गुण है, लाभकारी पौधा है दोस्तों। और खासकर जोड़ों के दर्द के लिए तो बहुत फ़ायदेमंद है। नाड़ियों की सूजन को दूर करता है। आपका घुटने का दर्द मान लीजिए बहुत साल पुराना है, उसमें भी आप इसे लें।
बहुत इलाज करा चुके हैं तो एक बार मेरे कहने से आप हर श्रृंगार के पत्तों को पानी में उबाल कर उसका काढ़ा ज़रूर लें। आप देखेंगे आपको अर्थराइटिस से, गठिया से बहुत आराम मिलेगा। साइटिका की जो तकलीफ़ होती है, जिसमें इंसान चल फिर नहीं पाता, असहनीय तकलीफ़ होती है, उसमें भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। चर्म रोग में इसकी पत्तियों का रस लगा लें तो चर्म रोग बिल्कुल ठीक हो जाता, दांत, खाज, खुजली में बिल्कुल ही ठीक हो जाता। बहुत ही उपयोगी पौधा है दोस्तों ये। इसके बीजों को पीस कर बालों पर लगाने से गंजापन दूर होता है। तो दोस्तों जानकारी कैसी लग रही है, जानकारी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इसकी पत्तियों का काढ़ा पीने से हमारी पाचन शक्ति बढ़ती है, हमारे शरीर में स्फूर्ति आती है, एनर्जी आती है। जिन लोगों को हाई बीपी है, ब्लड प्रेशर की शिकायत है, उन्हें भी हर श्रृंगार की पत्तियों को पानी में उबालकर इसका काढ़ा ज़रूर पीना चाहिए। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है दोस्तों। इसके जो बीज होते हैं ना, आप देख रहे होंगे कई इसमें लगे हैं साइड में आपको हरे हरे, अभी बीज इसके हरे दिख रहे हैं। जब इसके बीज सूख जाते हैं ना दोस्तों, तो ये भूरे रंग के बीज हो जाते हैं। तो बीजों को पीस कर भी बवासीर के मस्सों पर लगाने से बहुत ही आराम मिलता है। तो काढ़ा बनाने के लिए आप चाहे तो पत्तियों को कूट कर डाल सकते हैं, हाथों से तोड़ कर डाल सकते हैं, या मेरे जैसे इस तरह से छोटी छोटी जो पत्तियां हैं, कोमल पत्तियां, इन्हें ऐसे ही डाल दें। अब आप देख सकते हैं पानी का रंग बदल गया है। अच्छी तरह से मैंने 10 मिनट तक स्लो फ्लेम पर इसे उबाला है। बस गरम गरम ही पिएं, सुबह पिएं, खाली पेट पिएं। आपको पुराने से पुराने हड्डियों के दर्द से राहत मिलेगी। किसी की हड्डी टूट गई है दोस्तों तो उसमें जो तकलीफ़ होती है उसमें भी आप इसे ज़रूर लें, आपको बहुत आराम मिलेगा। तो ये देखिए गरम गरम इसे मैंने छान लिया है, बहुत फ़ायदेमंद है। आप इसे एक सप्ताह लें, फिर उसके बाद आप बीच में गैप कर दें क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। और उसके बाद मुझे कमेंट जरूर करिए वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।